नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं How to Learn Astrology YouTube चैनल नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आप ही के अपने YouTube चैनल में दोस्तो आज मैं फिर एक और नई वीडियो के साथ आप सभी के बीच हाजिर हूँ दोस्तो आज की वीडियो में हम आको बताने जा रहे हैं आप अपने घर में मौजूद नोट के ऊपर ये एक चीज रख दे तो आपकी किसमत बदल जाएगी दोस्तो माता लक्ष्मी का आशिरवाद हर कोई व्यक्ति चाहता है हर कोई व्यक्ति माता लक्ष्मी को प्राप्त करने के लिए लाकों जदन करता है हर प्रकार के टोने टोड़के उपाय करता है मेनत परिश्रम भी बहुत करता है दोस्तों सास्त्रों में बताएगे कुछ उपाई इतने ही सक्तिशाली वे चमतकारी होते हैं कि जिने करते ही परिणाम देखने को मिलता है जिस प्रकार से कुछ खास मंत्र होते हैं जो की चमतकारी होते हैं जिने करते ही सामने वाला व्यक्ति प्रवावित हो जाता है जिस प्रकार से वशीक्रन मंत्र होता है, जिसे याद करते ही, सामने वाले व्यक्ति वशीवूत हो जाता है, उसी प्रकार हमारे जोति सास्तर में कुछ ऐसे उपाय बताये गए हैं, जो कि अपने आप में ही चमतकारी और विशेस होते हैं, जिने करते ही परिणाम देखने को म तो दोस्तों आज की वीडियो में जो हम आपको उपाई बताएंगी एक बार इसे अपना कर देखिए और वीडियो को पूरा अंततक देखिए ताकि आपको पूरे उपाई की जानकारी हो सके एक बार इस उपाई को अपना करके देखिए निश्चेत रूप से ही धनका आगव देखें और इस वीडियो में बताई जाने वाले उपाय को सही धंग से करें दोस्तों माता लक्ष्मी को जो भी व्यक्ति प्राप्त करना चाहता है उस व्यक्ति को धंग से जुड़ी कुछ खास बातों का विशेश ध्यान रखना आवश्यक है जैसे के पीली हल्दी दोस्तों पीली हल्दी को वैसे भी शुवता का प्रतीक माना जाता है और भगवान विश्णू से जोड़ कर देखा जाता है तो दोस्तों पीली हल्दी का इस्तमाल जो भी कोई व्यक्ति अपने जीवन में धन के आगवन को और धन की आवक को बढ़ाने के लिए करता है उसका व्यक् करके पूजा मंदिर में एक 10 रुपे के नोट के साथ इसे रख दे और माता लक्षमी और भगवान विश्णू का विदीवत रूप से पूजा करें उन्हें लाल रंग के फूल चावल यानि कि जिन्हें अक्षत भी कहते हैं जो टूटे हुए और खंडित ना हो ऐसे चाव उसके उपर हल्दी के दो गांट रखने के बाद उस दीपक में से बची हुई दो लोंग को उठा कर उस नोट पर रख दीजिए अब नोट को इस प्रकार से मोड़िए कि वे दोनों लोंग और दोनों हल्दी की गांट बाहर ना निकल पाएं और उपर से एक लाल रंग का धागा बांग दीजिए लाल रंग के धागे में 11 गांट लगाकर आप अपने घर की तिजोरी में रख दीजिए दोस्तों यह उपाय जिस व्यक्ति भी ने भी किया है उस व्यक्ति के घर में दिन दूनी और रात चोगनी रूप से तरक्य होने लगी है ऐसी किसमत खुलती ह है कि आप सोच भी नहीं सकते हैं तो दोस्तों इस उपाय को व्यर्ट नदे और इस उपाय को करके आप अपने घर में और अपने जीवन में सुक संपत्ति को आने का अमंतरन दे और माताल लक्श्मी tracking के बाद इस्थाई रूप से वास्ट करने की प्रात्तना भी करए तो द तब तक के लिए दे में जादा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जाय बजरंग बली